Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं उत्तरकाशी रेस्क्यू ऑपरेशन के बारे में। उत्तरकाशी के सिलक्यारा में निर्माणाधीन सुरंग में करीब 400 घंटे तक फंसे रहे मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकालने में बामुश्किल एक घंटे का समय लगा। श्रमिकों को बाहर निकालने के लिए जिस ऑगर मशीन से शुरुआत की गई, आखिर में उसी ऑगर से उन्हें बाहर निकाला गया। पूरे ऑपरेशन में ऑगर कई बार रुकी, सुरंग में कंपन हुआ, सुरंग में उलझ गई मशीन के कई पार्ट काट कर निकालने पड़े, लेकिन विशेषज्ञ डटे रहे और धैर्य बनाए रखा। कुछ दिनों की मशक्कत के बाद उन्हें उम्मीद हो गई थी कि सबसे सुरक्षित राह यही है। वर्टिकल ड्रिलिंग और टनल के दूसरे छोर को भी खोलने की कवायद शुरू हुई। जब ऑगर ने पूरी तरह से काम करना बंद कर दिया तो इसे उन Rat miners का साहस और धैर्य ही माना जाएगा जिनके हाथों ने उसी पाइप में दिन रात मैनुअल ड्रिलिंग कर 41 परिवारों में उजियारा फैला दिया। इस पूरे ऑपरेशन में केंद्र सरकार और राज्य सरकार का तालमेल बहुत बेहतरीन था। इस पूरे ऑपरेशन के दौरान केंद्र सरकार और राज्य सरकार ने भी तालमेल के साथ धैर्य का परिचय दिया। पूरी दुनिया की नजरें उत्तराखंड के उत्तरकाशी के सिलक्यारा पर टिकी थी। मजदूरों को बाहर निकालने के लिए कई प्लान बने और जब जब फेल हुए तो सरकार ऐसा जरूर दिखी, लेकिन कहीं ना कहीं धैर्य बनाए रखा। ऑपरेशन सुरंग सुपर हीरो ने मिलकर सबसे बड़े और सबसे मुश्किल रेस्क्यू ऑपरेशन को सफल बना दिया। तो अब जानते हैं कि उन सुपर हीरोज के बारे में जिन्होंने सुरंग में फंसे 41 मजदूरों को बाहर निकालने के लिए ना सिर्फ सॉलिड स्ट्रेटेजी बनाई बल्कि चट्टान के सामने एक चट्टान की तरह रात और दिन डटे रहे। ऑपरेशन सुरंग के हीरो में पहले स्थान पर आते हैं Rat miners, जिन्होंने ऑगर मशीन टूटने के बाद उम्मीद टूटने नहीं दी और सबसे बड़ी कामयाबी दिला दी। दूसरी प्रमुख भूमिका है international tunnelling expert Arnold Dix की। इनको ऑस्ट्रेलिया से बुलाया गया था। प्रोफेसर डिक्स भूमिगत और परिवहन बुनियादी ढांचे में विशेषज्ञ हैं। वो भूमिगत निर्माण से जुड़े जोखिमों पर सलाह देने के साथ-साथ भूमिगत सुरंग बनाने में दुनिया के टॉप विशेषज्ञों में से एक है। माइक्रो टनलिंग विशेषज्ञ क्रिस कूपर इस रेस्क्यू ऑपरेशन के तीसरे प्रमुख किरदार हैं। जैसे ही वो इस ऑपरेशन से जुड़े, उन्होंने लगातार टीम का हौसला बढ़ाया। माइक्रो टनलिंग एक्सपर्ट ने ऑगर मशीन से पहाड़ को भेदने का काम अपनी टीम से बखूबी करवाया।
जब सिलक्यारा टनल में ऑगर मशीनें फंसी तो एक और हीरो सामने आते हैं, वो है प्रवीण कुमार यादव। मशीन को फिर से चालू करने के लिए तीन घंटे तक अथक प्रयास इन्होंने किया। सिलक्यारा सुरंग बनाने वाली संस्था national highway infrastructure development corporation के प्रबंधक निदेशक महमूद अहमद भी इस ऑपरेशन के हीरो बनकर उभरे। एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीमों के साथ मिलकर स्केप टनल और वर्टिकल ड्रिलिंग के काम को पूरा करने के लिए वो जुटे रहे। इसी के साथ पीएमओ के पूर्व सलाहकार भास्कर खुलवे रेस्क्यू ऑपरेशन के सुपर हीरो में से एक हैं। उन्होंने टनल में अपने तजुर्बे का पूरा इस्तेमाल किया। उत्तरकाशी टनल में फंसे 41 मजदूरों को बचाने के लिए भारतीय सेना ने भी बड़ा किरदार निभाया। जब सुरंग में खुदाई करते करते मशीनें टूट गई तो सेना के 50 जवानों ने मलबा साफ करके मजदूरों को बाहर निकालने के लिए खुदाई का रास्ता बनाया। समग्र रूप से कहा जाए तो ये पूरा ऑपरेशन एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और बीआरओ की मेहनत का नतीजा था। उत्तरकाशी में सुरंग से मजदूरों को निकालने का ऑपरेशन एक बड़ी टीम की मदद से ही सफल हो पाया। ये एक टीम की कोशिशों का ही कमाल है जिसने दुनिया के सबसे मुश्किल रेस्क्यू ऑपरेशन को 17 दिन में कामयाब बना दिया। इस बचाव अभियान में छह सौ बावन कर्मचारी लगे थे। एक सौ नवासी पुलिसकर्मी, 106 स्वास्थ्यकर्मी, एनडीआरएफ के बासठ सदस्य, एसडीआरएफ के उनचालीस सदस्य, आईटीबीपी की दो कंपनियों के 77 जवान, एक दर्जन फायरमैन, यूपी बिजली विभाग के कर्मचारियों की बड़ी टीम, अड़तीस सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ के कर्मचारी इसमें लगे थे, जिससे ये ऑपरेशन सफल हो पाया। अब हम देखेंगे कि इस पूरे ऑपरेशन में Rat miners की एंट्री कैसे होती है। सुरंग में फंसे 41 मजदूरों तक पहुंचने के लिए सब कुछ ठीक-ठाक चलता है। अमेरिकी ऑगर ड्रिलिंग मशीन को हॉरिजॉन्टली 60 मीटर की खुदाई करनी थी। सैंतालीस मीटर खुदाई करने के बाद टनल के अंदर ऑगर मशीन का ब्लेड टूटता है, शाफ्ट टूट जाती है, ऑगर मशीन पाइप के अंदर मलबे में बदल जाती है। तब होती है Rat miners की एंट्री। वो Rat miners जो हाथों से पहाड़ खोद डालते हैं या फिर कहें कि चूहों की तरह से खुदाई करते हैं। 21 घंटे में Rat miners ने 12 मीटर खुदाई कर दी और 26 घंटे में बची हुई खुदाई का पूरा मिशन खत्म कर मजदूरों को सुरंग से बाहर निकालने का रास्ता बना दिया। अगर हम बात करें कि रेट माइनिंग होती क्या है, तो ये एक माइनिंग का तरीका है जिसका इस्तेमाल करके सकड़े क्षेत्रों से कोयला निकाला जाता है। रेट होल टर्म जमीन में खोदे गए सकड़े गड्ढों को दर्शाता है। यह गड्ढा आमतौर पर सिर्फ एक व्यक्ति के उतरने और कोयला निकालने के लिए होता है। एक बार गड्ढे खुदने के बाद माइनर्स या खनिक कोयले की परतों तक पहुंचने के लिए रस्सियों या बांस की सीढ़ियों का उपयोग करते हैं। फिर कोयले को गेंती, फावड़े और टोकरियों जैसे आदिम उपकरणों का इस्तेमाल करके मैनुअली निकाला जाता है।
दरअसल मेघालय में जैंतिया पहाड़ियों के इलाके में बहुत सी गैर कानूनी कोयला खदानें हैं, लेकिन पहाड़ियों पर होने के चलते और यहाँ मशीनें ले जाने से बचने के चलते सीधे मजदूरों से काम लेना ज़्यादा आसान पड़ता है। मजदूर लेटकर इन खदानों में घुसते हैं। चूंकि मजदूर चूहों की तरह इन खदानों में घुसते हैं, इसलिए इसे रेट माइनिंग कहा जाता है। 2018 में जब मेघालय में खदान में 15 मजदूर फंस गए थे, तब भी इसी रेट माइनिंग का सहारा लिया गया था। भारत में एनजीटी ने 2014 में इस पर बैन भी लगा दिया था। रेट माइनिंग अप्रोच को इसके खतरनाक वर्क कंडीशन, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाने और चोटों और मौतों की कई दुर्घटनाओं के कारण काफ़ी आलोचना का सामना करना पड़ा है। रेट माइनिंग लैंड डिग्रेडेशन, वनों की कटाई, जल प्रदूषण को बढ़ाते हैं। इसके चलते नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने 2014 में इस पर प्रतिबंध लगा दिया था। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.